नमस्कार। राष्ट्रीय एकता पर निबंध। अनेकता में एकता हिंद की विशेषता। भारतवर्ष रंग बिरंगे फूलों का गुलदस्ता है। यहाँ की संस्कृति विविधता को सम्मान देती है। यहाँ का मूल विचार है एकम सद्विप्रा बहुधा वदन्ति, सत्य एक है, उस तक पहुँचने के रास्ते भिन्न हैं। अतः यहाँ सभी रास्तों, विचारों, मतों, संप्रदायों और धर्मों को एक ही माना गया है। हमारे देश में मंदिर की तरह गुरुद्वारे, शिवालय, मस्जिद, गिरजाघर आदि सभी को परमात्मा के द्वार माना है। इन सभी धर्मों में कोई भेदभाव, कोई टकराव नहीं है। अपने अपने विचारों को मानते हुए सबके साथ मिलकर के रह सकते हैं। ऐसा नहीं है कि उन्हें किसी एक पुस्तक या एक गुरु या एक परमात्मा को सत्य मानना है और शेष सभी को शत्रु मानना है। इसी उदार विचार के कारण भारत में राष्ट्रीय एकता पनप पाई। कश्मीर से लेकर कन्याकुमारी तक भारत के लोग इसी एक विचार और संस्कृति के कारण ही एक बने हुए हैं। भारत में जहाँ एकता के तत्व हैं, वहीं अनेकता के तत्व भी हैं। कश्मीर के लोग गोरे हैं, पहाड़ों पर रहते हैं, उनका रहन सहन देश के अन्य हिस्सों से भिन्न है, जबकि कन्याकुमारी के लोग समुद्र के पास रहते हैं। उनका पहनावा, रहन सहन सभी कुछ कश्मीरियों से अलग है। उनका रंग भी इतना साफ नहीं है। इतना होते हुए भी सभी व्यक्ति भगवान शिव, विष्णु और भारतीय ग्रंथों को मानते हैं। वे भी गीता और महाभारत से उतने ही प्रभावित हैं जितने कि उत्तर भारत के लोग। संस्कृत भाषा के प्रति उतनी ही आस्था सभी स्थानों पर पाई जाती है। इस सनातन एकता के साथ राष्ट्रीय एकता के तत्व भी हैं। पूरे भारत ने आज़ादी की लड़ाई मिलकर के लड़ी। अंग्रेजों को भगाने में बंगाल ने भी उतना ही योगदान दिया, पंजाब, गुजरात, राजस्थान, आसाम आदि का भी वही योगदान रहा। यही कारण है कि भारत में राष्ट्रीय एकता का भाव स्थिर हो गया। आज़ादी के बाद सभी राज्यों को समान रूप से बराबरी का स्थान दिया गया। पूरे देश पर एक ही संविधान लागू हुआ। यही कारण है कि सभी अपने आप को भारत का पुत्र मानते हैं। आज हमारे देश में 26 जनवरी और 15 अगस्त पूरे भारत के लिए एक त्यौहार के रूप में मनाए जाते हैं।
और यही अवसर होते हैं जब हम अपनी एकता का परिचय दे सकते हैं। सभी मतभेदों को भुला कर के एक भारत का सपना साकार करते हैं। जब भारत की रक्षा के लिए केरल से लेकर कश्मीर तक के सैनिक अपने प्राण न्यौछावर करते हैं तो पूरा भारत एकजुट हो जाता है। इसी राष्ट्रीय एकता के कारण उड़ीसा भी हमें उतना ही अपना लगता है जितना कि गोवा या मुंबई या मध्य प्रदेश, कश्मीर या कन्याकुमारी।